हलो सुदेंट्स वेल्कम टू अफीसियल यूट्यूब चैनल आफ ओरिजिट कोचिंग आज का हमारा जो सेशन है वो क्लास 11 फिजिक्स हिंदी मीडियम क्लास 11 का जो हम हिंदी मीडियम का जो सिरीज चला रहे हैं उसमें अभी तक हमने मापन बढ़ा है आपको मापन के बाद का जो टापिक है एक्चुल में फिजिस का जो स्टार्टिंग है मेजर्मेंट तो बहुत कामन चीज है मेजर्मेंट तो ज़ुरत है है सब्जेक्ट मेजर्मेंट फिजिक्स 11 क्लास का जो सिलेबस है एक्चुल में वो स्टार्ट हता है सरल रखी गती स्टेट ल देखिए क्या होता है 10th class के बाद जब आप science system में जाते हैं और जब physics आप पढ़ते हैं तो यहां से physics के actual में एक नया शुरुवात होता है जो हम 10th class तक physics में पढ़ा होते हैं वो तो basic चीज है यहां से फिर से शुरुवात होता है तो यहां पर जो physics के branches हैं उसमें हमारा 11th का physics है उसका जो major portion है mechanics है या अंतरिकी और competitive exam में mechanics के questions सबसे ज़्यादा पूशे जाते हैं देखें जिन लोग competitive को preparation करने के लिए आप लगे हैं अभी सी start के हैं 11th class से उन लोगों को मेरा एक suggestion है कि आपका 11th और 12th दोनों class का physics को मिला के जब NEET या IITJE का आपको जो question paper बनता है उसमें 11th class का portion का जो question आता है उसका major portion mechanics से ही होता है जिसकी आज मैं यहां पर सुरुवात करा हूँ तो mechanics का जो portion है वो आप बहुत ध्यान से समझे और यह आपका 11th class का सबसे important इसमें कई चप्टर आपको पढ़ने होंगे आज हम पढ़ेंगे जैसे सराल रेखा में गती फिर संतल में गती पढ़ेंगे फिर गती के नियम पढ़ेंगे फिर बृती गती पढ़ेंग गती, motion and state line तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे इसके basic चीज़ पर हम बात करें तो गती का हम सबसे पहले concept समझेंगे गती, motion, गती या motion naturally गती के बारे में आप सबको पता है, आप lower class से पढ़ते आ रहे हैं लेकिन यहाँ पर हम उसके बारे में थोड़ा depth में बात करेंगे actually में गती है क्या, गती का मतलब क्या है, तो आप पूरे inverse को देखिए, पूरे ब्रह्मान को आप देखिए तो पूरे ब्रह्मान में कोई भी वस्तु आपको दो condition में मिलेगा, या तो rest condition में मिलेगा, इस्थिर अवस्ता में मिलेगा तो दोनों में क्या difference आप देखते है जो इस्थिर वस्तु है जैसे हमारा ये जो building है ये आज भी यही है कल भी यही रहेगा आगे भी यही पर रहेगा मतलब ये अपने इस्थिती को यहां से नहीं बदलेगा इसलिए क्या है ये rest particle है ये इस्थिर पिन है लेकिस suppose मैं मैं खुद अपने आपका example लूँ तो अभी मैं इस classroom में हूँ थोड़ी देर बाद मैं कहीं और चला जाओंगा फिर और कहीं चला जाओंगा तो मैं कहा हो जाओंगा moving particles moving body हो जाओंगा गती सिर्पिन हो जाओंगा क्यों कि मैं अपने position को change कर रहा हूँ तो सिधी सी बात है motion या गती का मतलब होता है इस्थिती में परिवर्तन यदि कोई भी particle कोई भी body अपने इस्थिती में परिवर्तन करे तो किस के सापेक्ष अब यहाँ सवाल यह है कि किस के सापेक्ष तो सापेक्ष क्या होता है किसी भी परिवर्तन के लिए हम physics में जो समय के सापेक्ष बदल रहा है, समय किसी के सापेक्ष नहीं बदल रहा है, समय सापेक्ष नहीं है, समय क्या है, निर्पेक्ष है, तो समय के साथ, इस तरह से हम गती का परिवासा बहुत इसपस सब्दों में कहें, तो क्या कहेंगे, यदि कोई पिंड समय के साथ अपने थे नहीं कर सकते, तब हम किसके सापेक्स करते हैं, किसी इस्थिर प्रिंड के सापेक्स, जैसे मान लो कोई भी वस्तू जैसे यहाँ पर एक खंबा है, सपोज यह जो पोल है, और यह कोई विकल है, कोई train है, सपोज यह हमने train सपोज कर लिया, अब ट्रेन गती सील है लेकिन यह खंभा क्या है अपने जगा में इस्तिर है तो इसके सापेक्स यह अपने इस्थिती में परविदन कर रहा है इसके सापेक्स यह अपने इस्थिती में परविदन कर रहा है इसलिए हम ट्रेन को क्या कहेंगे गती सील पिर्ण कहेंगे लेकिन आप आपने कभी कभी देखा होगा कि हमारे पास कोई सापेक्षिक पीड़ना हो तो हम गती का अनुभव नहीं कर पाते वैसे मैं आगे चलके जब इसके डेप्थ में जाऊंगा तो आपको जब रिलेटी वेलसिटी पढ़ाऊंगा सापेक्षिक वेक या आपेक्षिक गती तब इ के सास होता है क्योंकि जब आप कार में बैठे होते हैं तो आप बिल्लिंग को या पेड़ को या रोड के किनारी इस्थिर पिंडों के सापेक्षिक अपनी सिति को बजलते हैं महसूस करते हैं तो आपको लगता है कि आप गती सिल है लेकिनchts imagine करें कलपना कीजिए है आप कि हम पृत्वी में बैठे हैं पृत्वी पूरे ब्रह्मान में इस गैलेक्सी में सुर्य के चारों और एक पत्व पर चक्कर लगा रहे हैं आप सबको पता है that means हम पृत्वी में बैठे हैं पृत्वी गती सिल्वी मेरा comparison आप फ्रध्यान देंगे ना physics imagination पर best है आपका imagination capacity जितना अच्छा होगा आप physics को उतना अच्छा समझ पाएंगे मैं बता रहा हूँ कि कार में बैठ के हम गती को महसूस कर पाते हैं लेकिन पृत्वी रूपी गती सिल्वी पिंड में बैठ के हम गती को महसूस नहीं कर पाते हैं जबकि पृत्वी की गती तो कार के compression में इतना अधीक है कि हमको anytime हमको motion का हिसास होना चीए जैसे कार में बैठ के हम motion का हिसास करते हैं गती के हिसास करते हैं तो हाँ पर वजह क्या है क्या reason है कि पृत्वी भी गती सिल्वे ये बात तो आप सबको पता है कि पृत्वी सिल्वी नहीं है पृत्वी गती सिल्वे और हम उस गती सिल्वी पिंड में सवार है पृत्वी हमारा वाहन है और उसमें हम सवार है लेकिन हमको अपने गती के हिसास नहीं होता क्यों नहीं होता क्योंकि प्रित्वी के सापेक्ष हमारे आसपास कोई इस्थिर पिंड नहीं है आप मेरे जांपर समझ रहे हैं कार के सापेक्ष इस्थिर पिंड है कार के सापेक्ष रोड के बगल में बने बिल्लिंग है तो हमको एहसास होता है कि हम उसे दूर जा रहे हैं लेकिन पृत्वी के सापेक्ष हमारे आस पास हैं लेकिन हमको दिखाई नहीं देते यदि हम जुपिटर से, मार्स से और किसी और ग्रह से तुलना करें हमको दिखाई नहीं देते तो पृत्वी में गती का हैसास नहीं होता इस पकार मैं आपको ये बताना चाहा हूँ कि गती सापेक्ष है that means हमको गती का एहसास तभी होता है जब हम उस पिंड का किसी दूसरे पिंड के साथ में क्या करते हैं तुलना करते हैं इस पकार हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि यदी कोई पिंड किसी इस्थिर पिंड के सापेक्ष ऐसा भी कर सकते हैं ना यदी कोई पिंड किसी इस्थिर पिंड के सापेक्ष अपने इस्थिती में परिवर्तन करें तो उसे हम क्या करते हैं गती सिल्पिंट कहते हैं या गती कहते हैं अब जब हुन गती पढ़ते हैं तो इसमें कुछ टर्म्स यूज होते हैं देखें एक बात आप हमेशा ध्यान ने रखना कि इसलिए जब मैं अपना क्लास स्टार्ट करता हूँ तो स्टार्टिंग में इंट्रोड़क्शन में आप मैं पूरा आगे जितने उसके पाइट पढ़ाऊंगा सब के fundamental पर मैं completely discuss करता हूँ इसलिए आप सब से मेरा request है कि first number का वीडियो आप कभी मिश मत करिए उसको बहुत ध्यान से देखें तो फिर second, third, fourth number का आपको बहुत अच्छे से समझ म्यागाकों कि पहले दिन मैं उसके concept पर detail discuss करता हूँ तो आज का हमारा जो वीडियो है उसमें मैं पूरा motions related, motions related जितने भी हमारे basic concept है वो सब आपको बताऊंगा तो देखें यहाँ पर अब मैं आपको जो सबसे important इसमें concept है वो है दूरी और विस्थापन, दूरी जिस हम इंगलिस में कहेंगे distance, यहाँ मैं एक chart के फार में आप question कर रहा हूँ और विस्थापन, विस्थापन displacement, दूरी और विस्थापन, यह दोनों क्या है देखें, दूरी हम किसे कहेंगे और विस्थापन हम किसे कहेंगे, तो मान लो, यहाँ पर एक इस्थिती है, यह यह position, अब यहाँ से ही 15 पकार से चलते हुए, यहाँ पहुँच गया, यह इसका रास्ता है, वो यहाँ से यहाँ गया, फिर इस तरह से इस तरह से रास्ते को आप जैसे देख रहे हो, जैसे जनरली हमारे रास्ता होता है, वो यहाँ तक बी तक पहुँच गया, जैसे एक student अपन गर से निकला और मेरे कोचिंग लास तक आने के लिए जैसा जैसा उसके घर से रास्ता है वो यहां तक आया तो यह जो पत की लंबाई दूरी मतलब होता है किसी गती सिल पिंड द्वारा तै किये गए पत की लंबाई पत मतलब रास्ता पत की लंबाई मतलब किसी गती सिल पिंड द्वारा प्रारंभी की स्थिति और अंतिमि निस्थिति के बीच जो पत की लंबाई है उसे हम क्या कहेंगे दूरी कहेंगे लेकिन विस्थापन क्या है यह विस्थापन है यह क्या है विस्थापन है मतब देख रहे हैं यह प्रारह्मी की स्थिती और अंती मिस्थिती की बीच की निवनितम दूरी है क्योंकि इस्टेट लाइन है सीधी रेखा से फिर छोटी दूरी नहीं हो सकती तो विस्थापन क्य को जाएगा किसी गति शिल्पन के प्राडाभी किस्थिती और अंतिमिस्थिती के बीच की नियूनितम दूरी को लिस पकार आप देख रहे हो घे कि That means, दूरी क्या है? अदिश रासी है. अदिश रासी आपको पता है कि अदिश रासी मतलब ऐसी भहोतिक रासियां, जिनमें केवल क्या हो? परिमाड हो. जिसमें कर मात्रा हो. उसे हम क्या कहते हैं? अदिश कहते हैं. इसके बाद क्या है? विस्थापन. तो विस्थापन कैसी रासी है? यह सदिश रासी है. क्योंकि इसमें परिमाड के साथ साथ दिशा भी होता है. देखें, इसकी दिशा निश्चीत है A से B. यह सीधा ऐसा जाएगा. जैसे हम एरवेज से जाते हैं, फ्लाइट से जाते हैं, तो वो विस्थापन तै करता है. क्योंकि इसकाई में उसका जो पाथ है, स्टेट लाइन होता है. वहाँ पर पाइलेकर उसको जिग जिग पाथ में तेढ़ी मेढ़े रास्ते में नहीं चलाता है. लेकिन जह हम रोड में जाते हैं, हम भाईक से या कार से जाते हैं, तो हम अदिश रासी है, यह सदिश रासी है. दूसरा important बात यह है, suppose मैं दूरी को capital D से पतरशित कर रहा हूँ, यहाँ आपको सांकेतिक्र से समझाने के लिए और विस्थापन को small D से पतरशित कर रहा हूँ, इसके उपर हम vector का निसान लगा सकते हैं, सदिश का, यह clear? तो यहाँ पर सबसे important बात यह है, कि दूरी जो होता है, यह दूरी, वो कभी भी सुन्ने से छोटा नहीं हो सकता, यह आप निसान को समझेजिए, छोटा का निसान लगा के मैं काट दिया, मतलब छोटा नहीं हो सकता, दूरी कभी भी सुन्ने से छोटा नहीं हो सकता, that means दूरी रिडा अत्मग भी हो सकता है, मतलब दूरी हमेसा क्या होगा? Always greater than r equal to 0 होगा, और ये विस्थापन, विस्थापन सुन्ने से कम भी हो सकता है, सुन्य के बराबर भी हो सकता है, और सुन्य से बड़ा भी हो सकता है, ये बात को बहुत ध्यान समझे, यही है concept, इन चीजों को आप नहीं समझेंगे, तो आगे आपको बड़ी परसानी होने वाली है, इसलिए आप सुरू से concept को clear करते में चलिए, तो इसमें मैं क्या बताएं आपको, कि दूरी कभी भी रिडात्मक नहीं हो सकता, वो हमेसा धनात्मक होगा, या सुन्य हो सकता है, सुन्य होने का मतलब है, body rest condition में है, वो गती ही नहीं कर, मतलब उसकी सितिखीक्स है, तो दूरी सुन्य हो जाएगा, यहाँ पर देखिए, कि यह जो विस्थापन है, वो सुन्य से कम भी हो सकता है, सुन्य से कम का मतलब क्या हो गया यह रिडात्मक यह रिडात्मक भी हो सकता है और सुन्य के बराबर भी हो सकता है और धनात्मक भी होता है अब आपके दिमाग में कोस्चन आना चाहिए कि भई निगेटिव डिस्प्लेश्मेंट रिडात्मक विस्थापन कैसे होता होगा सु यहां समय रो लगा कि बतारों इसका जीरो होने का मालो एक पिंड यहां से यहां तक गया यह से बी तक उसने गती किया अब वो बी से सी तक गती किया और उसके बाद सी से वापस अपने प्रारंभी किस्थिति में आ गया है तो यहां पर जो विस्थापन होगा वो क्या होगा सुन्य होगा क्यों क्योंकि इसकी प्रारंभी किस्थी ती यहां गया यहां गया और यहां यहां और अरंती मिस्थी ती दोनों सेम पॉइंट है या कोई पिंड क्या है वृत्ताकार पत पर गती कर रहा है सपोज यह यह पिंड सपोज यहां A से गती करना स्टाइट किया और बती करते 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 दुबारा ए पर वापस आ गया तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा विस्थापन सुनी हो जाएगा तो सुनी विस्थापन होना आपको समझ में आ गया अब देखें रिडात्मक विस्थापन का मैं आपको यहाँ पर एक्जामपल दे रहा हूँ रिडात्म की उचाई मालो 10 मीटर है अब यहाँ पर कोई लड़का खड़ा है और यहाँ से उसने एक बाल को उपर ठेख दिया इस तरह से यह हम building के छचत में खड़े हैं और building के छचत से हमने एक बाल को उपर ठो कर दिया अब यह जो बाल है यह अधिक्तम मुचाई तक यहां तक जाएगा यहां तक जाने के बाद क्या होगा यह वापस गिरेगा अब वापस गिर के सपोस्थ वो कहां वापस गिर गया प्रिथी में वापस गिर गया यह यह पुना प्रिथी में वापस आ गया अब यहां पर क्या ह भी किस्थिती में वापस आ गया है लेकिन वो टावर से नीचे गिर रहा है मतलब अपनी वास्तवी किस्थिती से भी नीचे आ रहा है तो यह जो वो दूरी तय करेगा यह रिडात्मक विस्थापन हो गया है यहाँ पर डी कोल्ट होएगा माइनस 10 मीटर यहाँ पर रिडची किसी पीशे जैसे एक और एक जामपर बताओं मान दो यहाँ पर मैं खड़ा हूं मेरे सामने दिवाल है मैं एक बाल रखूँ और बाल को मैं दिवाल से इस तरह से माल दिया अब बाल क्या होगा दिवाल से टकनाने के बाद वापस आएगा अब उसको सपोस मैंने जिस तो यह एक जामपर आपको समझना जवरी है कि रिड़ात्मक विस्थापन कब होता है तो रिड़ात्मक विस्थापन यह समझना जवरी है और सुन्ने विस्थापन का मतलब होता है अपनी प्रानवी किस्थिती पर वापस आ जाना और धनात्मक को सीधा सा है मतलब जो आग टापिक नहीं समझ गाएगा, clear अब हम इसी तरह इसी से compare करके अपन पढ़ते हैं चाल और वेग जो जो अंतर दूरी और विस्थापन में है वही अंतर चाल और वेग में हैं, समानी बोल चाल में हम चाल और वेग को चाल को हम कहते हैं इंगलिस में क्या, speed और वेग velocity चाल और वेग speed और velocity चाल क्या है, और velocity क्या है देखिए, हम समानी बोल चाल में चाल और वेग को एक जया सची समझ लेते हैं लेकिन ऐसा नहीं है, दोनों में बहुत डिफरेंस है, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय चाल बराबर दूरी बटे समय होता है और वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय विस्थापन बटे समय आप बात समझ ले होंगे कि दूरी मतलब क्या है ये अदिस रास्य, यह आप मैंने पढ़ाया जैसे कोई भी गती सिल्फिन बिना दिशा के किसी भी दिशा में चले जा रहे हैं जैसे हम कार से जा रहे हैं तो रोड में जैसे जैसे टर्नी होगा हम भी वैसी टर्न होते जाएंगे तो हम क्या करेंगे हम क्या कहेंगे चाल हमारे कार का चाल उसकी स्पीड इस तरह से आप समझ सकते हैं कि चाल क्या है? एक अदिस रासी है, जो मैंने भी आपको बताया, जो दुरी और विस्थापन ने बताया, और वेग क्या है? एक सदिस रासी है. अब चाल तो समान एक फार्मूला है, दुरी बटे समय, अब यदि हम वेग के कुछ फार्मूला देखें, तो वेग के कुछ फार्मूले बता रहा हूं, इसको आप स्टार्टिंग से लड़ न करते जाएंगे, तब ही आपको आगे चल के निमेर्तल्स बनेगा, तो वेग को अपन वी से पतासीत करें, तो V बराबर महलों विस्थापन को S से पतासीत करें, तो S अपन T होता है, एक फार्मूला ये मैंने बताया, कि V एक्वाल टू S अपन T, जो जनरली हम लोवर क्लास में भी यूज़ करते हैं, वे एक बराबर विस्थापन बटे समय, दूसरा फार्मूला मैं आपको सदिश के रूप में बता रहा हूँ, तो ये V एक्वाल टू हम लिख सकते हैं, X T माइनस X नाट अपन T, अब यहाँ पर आप समझे है, X T क्या है, केतों का आप समझे है, तो X T का मतलब क्या है, किसी पिंड का T समय में इस्थिती, और X नाट क्या है, किसी पिंड का सुन्य समय में इस्थिती, मतलब T समय में इस्थिती, मैं सुन्य समय मतलब प्रारभी किस्थिती, जैसे एक पिंड ऐसा गती करना सुरू किया, तो ये कहलाएगा X नाट, क्योंकि यहां से start किया था और यह क्या कहलाएगा अब यह ऐसा कर दिया मैं इसको XT तो XT में X nat को minus करेंगा तो विस्थापन मिलेगा ते कहलाता है विस्थापन इस रूप में मतलब इसको यह आसान सब्दों में कहें तो अन्ति मिस्थिती रिड प्रारंभी किस्थिती बटे समय और तीसरा फार्मूला है जो कल्कुलास का फार्मूला है वो है V equal to Ds upon dt मतलब यदि हम विस्थापन का समय के सापेक्स आउकलन करें तो हम उसको क्या कहेंगे वेक कहेंगे एक important सूचना आप लोग के लिए यह है कि आप सब के सब जितने भी 11 class के student हैं वो सब के सब सब से पहले मेरा जो गडिती आउधार्णा mathematical concept पर जो मैंने 5 वीडियो बनाया और playlist में आपको English में लिखा होगा mathematical concept वहाँ पर आप परसान मत होना कि सर्थ तो इसको English language में इंग्लिस में इंग्लिस में नहीं mathematics दोनों language में common समझ में आ जाता है तो वहाँ पर आप उस वीडियो को जरूर देखिए बहुत अच्छे से उसको त्यारी किजिए जिसमें फर्स्ट वीडियो में आपको binomial theorem जिसको हम हिंदी में दीपत्र में कहते हैं और फिर उसके बाद calculus फिर vector algebra सदिस सदिस ये सब मैंने पढ़ाया हुआ है यदि आपको कोई problem होता है तो आप मेरे comments box में लिखे कोई problem हो रहा है तो otherwise वह 5 वीडियो आप जरूर देखिए क्योंकि मैं जब अब फिजी सब start कर रहा हूं आपका आगे का तो आपको जगा जगा गडित के सुत्रों का जोगत पढ़ेगा कही जगा हम calculus का use करेंगे, alkaline करेंगे, samakaline करेंगे वो सब मैंने पढ़ाया हुआ है तो इसलिए उसको आपको देखना जरूरी है जैसे अब मैं यहाँ पर इसको लिख रहा हूँ अब आपको समझ में आए कि DSBTT क्या है तो परसानी होगी इसलिए आप उसको जरूर देखिए और आप यह हुआ चाल और वेग अब हम देखते हैं त्वरण और मंदन यह टर्मिनोलाजी आपको समझना सबसे पहले इंपॉर्टेंट है ना त्वरण इंग्लिश में बताता हूँ मंदन क्या है और फिर मैं बताता हूँ मंदन क्या है त्वरण का मतलब होता है वेग में परिवर्टन त्वरण को हम प्रदर्शिप करते है एस है जो कि सदिस रासी है उसके उपर सदिस का निशान लगा दिया और यह होता है V-U upon T यह त्वरण निकालने का फार्मूला है यहाँ पर V क् प्रारमभीक वेग है और T क्या है समय तो हम इसको सब्दों में क्या कहेंगे वेग परिवर्टन वेग में परिवर्टन और बटे क्या है यह समय तो वेग परिवर्टन की दर को हम क्या कहते हैं त्वरण कहते हैं वेग में परिवर्टन की दर को त्वरण कहते हैं यह इसकी बाइक चलाते हैं तो accelerator को जब हम increase करते हैं बढ़ाते हैं तो गाड़ी की speed बढ़ता है क्यों क्योंकि हम उसके गती को बढ़ा रहे हैं तो acceleration मतलब होता है वेग में परिवर्तन तो तोरण का परिवर्तन की दर को तोरण कहते हैं और यह इसका फार्मूला है यहां पर आप वेग है भी अंतिम वेग है और यू क्या है प्रारभी वेग है और टी तो आपको सबको पता है टी क्या है यहां पर समय है तो वेग परिवर्तन की दर को तोरण कहते हैं और calculus में इसको निकालने का फार्मूला है a equal to होता है dv upon dt मतलब यदि हम वेग का समय के साफ एक अवक निकल जाएगा वो तोरण निकल जाएगा clear इस प्रकार से और इसका unit क्या होता है unit होता है meter second to the power minus to मतलब meter second inverse ठीक है meter second is one इस प्रकार से देखें यह समय है और यह वेग तो वेग कखो तो meter प्रति सेकंड होता है फिर second का भावा तो meter सेकंड inverse या इसी को हम क्या लिख सकते है meter प्रति सेकंड इसक्यार यह हो गया तोरण अब हम समझते है मंदन मंदन क्या है मंदन retardation मंदन मतलब देखो तोरण और मंदन दोनों एक जैसा ही चीज़ है यह भी वेग में परिवर्तन है और यह भी वेग में परिवर्तन है लेकिन दोनों में एक difference है तोरण में हमेशा पिंड के गती में व्रिद्धी होती है जैसे मैंने अब यह गांपाज दिया कि हम गाड़ी का accelerator देते हैं तो गाड़ी की speed बढ़ती है लेकि सपोस हमको bike को रोकना है या car को रोकना है तो हम उसमें brake लगाते हैं तो brake लगाने से भी वेग में परिवर्तन ह होता है लेकिन उसमें कमी के रूप में तो उसे हम क्या कहेंगे मंदन मतलब मंदन ही वेग में परिवर्तन है लेकिन कमी के सेंस में यहां पर वेग में कमी होती है इस प्रकार से इसका परिभासा होता है एक्ट्वल में जो रिडात्मक त्वरण है रिडात्मक त्वरण को ह कहते हैं मंदन कहते हैं इसका सीधा से परिभासा है रिडात्मक तोरण मतलब negative displacement को और इसको हम minus a से पदर्शित करते हैं यदी तोरण के सामने रिडा के चिन लगा हो यदी तोरण के सामने जैसे किसी पिंड का हम तोरण निकाले अब वो हमको मिल गया minus 20 meter per second square तब हम वो तोरण नहीं उसको मंदन कहेंगे क्यों उसका value किस में आ रिडात्मक में तो रिडात्मक तोरण को हम क्या कहते हैं मंदन का दोनों के units टेम है clear next topic एक समान गती एक समान गती एक समान गती इंगलिस बोलते हैं uniform motion uniform motion एक समान गती देखो मान लो कोई pin गती सील है ये उसका रास्ता है ये उसका पत है हम a position से उसका गती स्टार्ट करते हैं a से b पहुचा वो फिर b से c पहुचा फिर c से d पहुचा इस पकार से आगे जा रहा है और a से b के बीच की दूरी है मान लो एक किलो मिटर ये एक किलो मिटर है और b से c के बीच की दूरी भी मान लो एक किलो मिटर है c से d के बीच की दूरी भी क्या है एक किलो मिटर है अग A से B तक की दुरी तय करने में मालोग पिंड ने दो घंटे का समय लिया और B से C तक की गती करने के लिए भी उसने सपोस्थ दो घंटे का समय लिया और C से D तक के लिए भी दो घंटे का समय लिया अग इस एक्जांपल में आप समझ रहे होंगे कि ये जो गती सिल पिंड है वह समान दूरी देखो ये भी एक किलो मीटर समान दूरी समान समयंतराल में तै कर रहा है इसको भी दो घंटा तो इस प्रकार के गती को हम क्या कहेंगे एक समान गती कहेंगे यूनिफामोशन कहेंगे तो परिभासा क्या जागी इसका यदि कोई पिंड समान दूरी समान समयंतराल में तै करे तब हम उस पिंड की गती को क्या कहते हैं एक समान गती कहते है यूनिफामोशन कहते हैं और एक इमपार्टेन बात ध्यान रखना आप यहां पर कि जब कोई भी पिंट एक समान गती करता है तो उसका तोरण क्या होता है जीरो होता है क्यों जीरो होगा क्योंकि वेग में परिवर्तन ही नहीं हो रहा है अभी हमने पढ़ा है वेग परिवर्तन की दर को तोरण कहते है यहां तो वेग में परिवर्था ही नहीं हो रहा है वेग क्या है? नियत है मतलब भी को हम क्या कहते है यहाँ पर नियत कहते है constant तो एक समान गती में वेग नियत होता है और तोरण क्या होता है? सुननी होता है और इसके साथ अपन पढ़ते हैं असमान आपको मैं सभी टर्म को इंग्लिस में इसलिए बता रहा हूँ मेरा सुरू से बैसिक नेचर है कि मैं हिंदी मिडियम के क्लास में कम से कम टर्मिनोलाजी को इंग्लिस में जरूर बताता हूँ वो इसलिए भी जरूर्दी है कि आप में से जितने भी स्टुडेंट जब आगे चलके कम्पूटिटी अग्जाम का प्रिप्रेशन करेंगे तो आपको कुछ स्टेंडर कुस्टेन इंग्लिस मिडियम में ही मिलेंगे दूसरा इंपॉर्टेन बात यह है कि जब आप आप्टर 12th class higher education के लिए जाएंगे सपोस्ट आपका NEET में सेलेक्शन हो गया सपोस्ट आप इंजिनेरिंग करने चलेगा या IIT में चलेगा तब आपकी पढ़ाई complete English मिडियम में होगी तो हिंदी मिडियम में स्टुडेंट्स को मेरा सेजेशन है कि कम से कम beginning से स्टार्टिंग से आप पूरा सब चीज English में मत पढ़ो लेकिन आपको नाम कम से कब English में होना चाहिए उसका habit डालो सुरू में कठीन लगेगा हो सकता है आपको थोड़ सा burden लगे लेकि उसे भागो मत इसलिए आप वाच कर रहे होगे कि हर टर्म को मैं English में बता रहा हूँ तो ये चीज़ आप हमेशा ध्यान रखना वो आपको आगे के लिए लाबदायक है तो समान गती क्या होगा देखो यहाँ पर ये पत मालो मैं लिया A, B, C, D इस तरह से ये एक किलोमीटर है ये भी एक किलोमीटर है ये भी एक किलोमीटर है लेकिन यहाँ से यहाँ तक मालो दो घंटे में गया और B से C तक जाने में उसने तीन घंटा का समय ले लिया फिर C से D तक वो एक घंटे में ही तैकर दिया तो आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं समान दूरी को असमान समय में तैक करता है या उल्टा भी सही होता है समान समय में असमान दूरी तैक मतलब दोनों समान नहों उट दोनों में से कोई एक चीच अलग हो तो इसका सीधा सा परिभासा क्या हो जाएगा यदि कोई गती सिल्पिंड समान दूरी अलग-अलग असमान समय में तैक करे यदि कोई गती सिल्पिंड समान दूरी असमान समय में तैक करे तो इस प्रकार के गती खुम क्या कहेंगे असमान गती कहेंगे non-uniformition कहेंगे और इसमें पिंड में तुरन होता है क्यों होता है क्योंकि इसमें वेग में परिवर्टन हो रहा है वेग परिवर्टन को तोरण गहते हैं तो वेग बदल रहा है यहां पर वेग नहीं बदल रहा है इससे तोरण क्या है? सुन्य है तिया दोनों बात आप ध्यान न रखेंगे clear? अब हम पढ़ते हैं इसका लास्ट टर्म है वो है ताथ छडिक वेग ताथ छडिक वेग के टर्म है देखिए ताथ छडिक वेग instantaneous velocity या ताथ छडिक वेग का परिभासा क्या होता है देखो जैसे मान लो हम किसी गती सिल्क पिन्ड पर है एक समानियसा डेपनेशन है कहीं पर ताथ छडिक वेग आपको सुनने क्यों मिलेगा तो आप परसान मत हो जाना करके मैं आपको इसको बता रहा हूँ बाकी कोई बहुत important concept नहीं है जैसे कोई गती सिल्क पिन्ड है सपोज हम बाइक में यात्रा कर रहे हैं और हम अपने speedometer को देखे और उस समय हमारी गाड़ी का वेग सपोज 40 km पती घंटा वो बता रहा है तो वो उसका ताच्छडिक वेग नाम सी इसपास से देखो ताच्छडिक मतलब तुरंद का तुरंद at a time मतलब किसी गती सिल्क पिन्ड का तुरंद का वेग जो होता है वो उसका ताच्छडिक क्योंकि वेग घट रहा या बढ़ रहा है लेकिन तुरंद ठीक 10 बज़े ठीक 10 बज़े उसका वेग कितना था तो इतना था वो उसका क्या हो जाएगा ताच्छडिक वेग और इसका कोई mathematical concept नहीं है ठीक है तो यह है इसका terminology अब हम देखिए इस chapter में जो सबसे important चीज होता है वो है graph जिसको हम को starting में समझना है graph समझने के लिए graph इस chapter को बहुत important चीज है म even teachers भी graph को क्या करती escape कर देते हैं graph है पढ़ लेना ऐसा नहीं competitive exam में graph जरूर आता है आप किसी भी competitive exam के paper को निकाल के देखे तो आपको उसमें बहुत सारे graph के question मिलेंगे इसलिए graph को आपको ढ़ंग से समझना है तो यहाँ पर हम graph पढ़ना इस्टार्ट करते हैं सबसे पहले पढ़ेंगे यह जो graph में बता रहा हूँ वो क्या है एक समान एक समान गती के लिए या एक समान चाल गती कहें एक समान चाल कहें वो सब एक ही मतलब है एक समान चाल के लिए graph पढ़ रहे हैं और पहला graph है हमारा suppose वेग समय graph वेग समय graph शाट थाम में इसको हम हीटी graph बहते हैं velocity time graph वेग और समय के बीच में खीचा गया graph हीटी graph खेलाता है यह graph को आपको अच्छे सा तयार करना है क्योंकि इसमें numerical question बहुत बनते हैं तो वेग और समय के बीच में हम graph करें और एक चीज़ आप घ्याँ चाल के लिए है जो भी हम graph बना रहे हैं उसमें पिंड का चाल क्या है एक समान है मतलब भी क्या है नियत है अब यह हमने ले लिया x-axis यह ले लिया y-axis और यह इसका मूल बिंदु है x-axis में हमने suppose ले लिया समय को यह time को x-axis में ले लिया और यहाँ पर ले लिया इसके यह आप सपोस, यह एक पोजिसन है, और यहाँपर समय T है, तो T समय पर मानलोग पिंड का वेग यह है, V, यहां तक मानलोग V है, ग्राप में यह V डिस्टेंस है, V वेग है, सॉरी डिस्टेंस ने वेग है, तो T समय पर वेग वी है, अब समय T से परिवर्थित होके suppose क्या हो गया T-dates हो गया क्योंकि समय तो लगातार बदल रहा है समय इस्थित नहीं है समय तो लगातार बदल रहा है तो T समय पर पिंड का वेग भी था तो T-dates समय पर पिंड का वेग क्या हो जाएगा तब भी भी रहेगा क्या है एक समाइन चाल है और एक समाइन चाल में क्या होता है भी नियत होता है भी नहीं बदलता इस पकार से T-DES समय पर भी वेग भी ही होगा तो हम समय में आगे बढ़ रहे हैं लेकिन वेग वही रहेगा अब ये चारो बिंदू को मिला दिया जाए तो हमको यहाँ पर यह आयत मिल जाएगा Suppose इस बिंदू का नाम A है इसका A डेस है इस बिंदू का नाम B है और Suppose इसका B डेस है तो यहाँ पर हमको A, A डेस, B डेस भी एक आयत मिलेगा यहाँ आप figure में देख रहे हैं यह एक आयत है अब यह graph के बारे में हम यहाँ पर explain करें कि graph में कौन-कौन सी दूरी क्या है तो graph के नीचे आप लिखेंगे यहाँ करके तो यहाँ आप देखो O से लेकर B तक O से लेकर B तक क्या है? T डेस है O से लेकर A तक क्या है? T है मतलब यहाँ पर यहीं हम A B लिखें A B चितर में आप देखिए यह A B उसको हम क्या लिख सकते हैं O B माइनस O A O B माइनस O A और O B क्या है? T डेस और O क्या है? T मतलब यहाँ पर जो A B जो दूरी है उसको हम समय के रूप में क्या लिख सकते हैं T डेस माइनस T लिख सकते हैं उसी प्रकार से आप वेक को देखो यह A A डेस बराबर होगा B B डेस के क्यों? क्योंकि आमने सामने की भुजा बराबर होती है आयत में तो यह हो जाएगा A A डेस बराबर B B डेस और बराबर हम क्या लिख सकते हैं? भी लिख सकते हैं यह यहां ग्राब में यह दूरी को इस प्रकार से पदरसित किया गया है दूरी के रूप में ऐसा है लेकिन समय के रूप में यह दूरी के रूप में यह है और वेक में ऐसा यदि इस फार्मूला को हम विस्थापन के लिखें तो समय इधर ट्रांसफर कर देंगे तो इसको हम क्या लिख सकते हैं विस्थापन बराबर यह हो जाएगा वेग गुडित समय है देट इंप्लाइज विस्थापन का संकेत S होता है S से पतसित कर दें इसको और वेग हमारे यह पास क्या है V और गुडित समय क्या है T-DAS-T क्योंकि समय जो हमने यूज किया है अनतीम समय रिर्प्राव्यवे समय यह हो जाएगा बेंप्लाइज आगे हम S इक्वेल टू क्या लिख सकोते हैं वेग को क्या लिख सकते हैं A-A-DAS क्योंकि वेग को ग्राप में हमने A-A देस के दूरी की रुपमें पदरसित किया है तो हो जाएगा A A डेस और गुरिट T देस माइनस T T देस माइनस T क्या है A B है यह हो जाएगा A B that implies S equal to यह लंबाई गुरित चोड़ाई लंबाई गुरित चौड़ाई तो किसी भी आयत की लंबाई गुरित चौड़ाई तो हूं का करते हैं आयत का 2006 फर करते हैं अस बराबर हो जाएगा आयत A A Dess B Dess B का 2006 फर तो यहां पर ध्यान दिजेए यहां पर जो रिजार्ज निकला वो बहुत important है कि suppose हमको किसी numerical में इस प्रकार से कोई graph दिया हो और हमको पिंड का विस्थापन पूछ रहा हो तो हम क्या निकालेंगे आयत का छेतर फर निकालेंगे या उस चितर में जो भी हमको छेतर मिलेगा उसका छेतर कोई जोरी नहीं आयत ही मिले वहा त्रिभूज मिल जाए और कुछ मिल जाए तो जो भी वहाँ पर चितर में मिलेगा उसका हम क्या निकालेंगे छेतर फर निकालेंगे तो इस टापिक का जो concept है वो क्या है यदि एक समान गती करने वाले या एक समान गती करने वाले पिंड के वेक तथा समय के बीच में ग्राफ खीचा जाए तो पिंड का जो विस्थापन होता है वह उस ग्राफ में बने छेतर फल के बराबर होता है ये concept आपको ध्यान में रखना है और ये आपको numerical में बहुत ज़्यादा काम आएगा ये आप ध्यान रखना तो ये ग्राफ बहुत important है और ये result आपको याद रहना चाहिए इसके बाद second number के हम ग्राफ पढ़ते हैं इस्थिती समय ग्राफ और समय के बीच में ग्राफ खीचे हैं अब हम पढ़ेंगे इस्थिती और समय के बीच में ग्राफ दूसरा ग्राफ इस्थिती समय ग्राफ ये कहलाता है पोजिसन टाइम ग्राफ इस्थिती ग्राफ पोजिसन और टाइम के बीच में ग्राफ इस्थिती और समय के बीच में ग्राफ ये ग्राफ पर आप यहां समझे ये इसी तरह से हम ले लेते हैं एक्स अक्सिस ये वाई अक्सिस एक्स अक्सिस में हम टाइम को ले लेते हैं यह T और दूसरा position इस इस्थिती में लेते हैं अपर position को यह मैं English में लिख दिया position यह अपने position को ले लिया यह मूल मिंदू है अब आप देखिए कि यहाँ पर suppose समय T है और T पर pin की इस्थिती यह है जिसको मैंने कह दिया XT अभी आपको मैं समझाया हूँ X के बाद अंदर में bracket में T लिखने का मतलब होता है T समय पर pin की इस्थिती तो यह हो गया अब समय आगे बढ़के suppose T डेस हो गया तो अब यहाँ पर देखिए इस्थिती सिधा रेखा नहीं जाएगा क्योंकि इस्थिती इस्थित नहीं है भले ही एक समय चाल है वेग नियत है लेकिन pin का वेग नियत होने पर position नियत नहीं होता जैसे मालो कोई pin 20 मीटर 30 सेकंड के इस bit से गती सिल है तो क्या इस जगा में खण रहेगा नहीं रहेगा वो अपनी स्थिती को तो बदलेगा तो जब इस समय बदलेगा तो इस थिती भी बदला जाएगा ये suppose इसका condition है x t d s तो graph यहाँ पर ऐसा बनेगा अब ये हमने इसको मिला दिया इसके बाद मालो इस बिंदू का नाम a है इसका नाम a d s है suppose ये b है ये b d s है और यहाँ पर हम एक रचना करते है a d s से b b d s पर क्या करते है लंब डालते है ये इसको समकोर की भूज बनाने के लिए और इस पोर का नाम माल लेते हैं थीटा मालो ये थीटा है तो ये हमारा एक graph है इस थिती और समय के बीच में अब हम यहाँ पर उस बात को explain करेंगे जैसे वहाँ किये थे यहाँ करके यहाँ क्या क्या है देखिए यहाँ पर यह जो distance a b जो पहले आपको बता चुका हूँ है a b equal to हो जाएगा o b minus o a जो की हो जाएगा t d s minus t के पराबर clear यहाँ तक यह हो जाएगा किसका मान a b का अब यह क्या है देखिए a a dash x t है a a dash और जो की बराबर है यह बराबर होगा किसके इसके आमने सामने की पूज जाए तो b c के बराबर होगा b c के और इसको हमने क्या लिया है यहाँ से यहाँ तक की position को क्या लिया है x t तो यह हो जाएगा x t clear और यह जो पूरा distance है b b dash b b dash equal to क्या है x t dash है अब हम सिर्फ यह निकालना चाहें क्या b dash c तो b dash c बराबर इस दूरी को देखिए b dash c को हम क्या लिख सकते हैं b dash b b dash और minus b c मतलब यहाँ पर इस बड़ी दूरी में इस छोटी दूरी को घटाये जाए तो यह वाला दूरी मिलेगा तो b dash c equal to हो जाएगा b b dash minus b c that equal b b dash b b dash का value हम यहाँ पर निकालकर रखे हैं क्या x t dash x t dash minus b c तो b c कितना हो जाएगा x t यह उपर निचे लिखे हैं आपन x t इन दूरीयों को हम यहाँ पर इस पकार से निकालके रख देंगे कि कौन-कौन सा दूरी क्या है तो graph बनाने के बाद इसको explain करना है कि कौन सी दूरी किस फाम में है अब यहाँ पर हम निकालेंगे वेग बराबर वेग बराबर विस्थापन बटे समय तो वेग ही बराबर विस्थापन क्या हो जाएगा विस्थापन का मतलब होगा अंतिमिस्थिति रिड्ट प्रारभी किस्थिति तो अंतिमी स्थिती क्या हो जाएगा XT-XT upon समय तो समय अंत्राल क्या है Final time T-T यह हो जाएगा तो V equal to XT-XT upon T-T That implies आगे इसको अशाल्व करें तो V equal to XT-XT यहाँ पर आप देखिए XT-XT जो कि क्या है B-C यह है B-C और अपान T-T यह है T-T जो कि किसके बराबर है AB के बराबर है अगे हैगा AB that implies V equal to B-C upon AB तो B-C यहाँ पर देखिए यह है B-C और अपान AB upon AB AB किसके equal है A-C के बराबर है इसको आगे हम लिखना चाहें तो ऐसा लिख सकते हैं B-C upon यह जो AB distance है यहाँ पर वो ग्राफ में A-C के बराबर है अब यहाँ पर आप देखो V बराबर इस समकोर्थी भूज को देखो B-C क्या है लंब है थीटा का सामने वाले भूजा क्या होता है लंब होता है तो यह क्या है लंब है और यह ADC क्या है अधार है तो लंब है अधार को हम क्या करते है 10 थीटा तो V equal to क्या हो जाएगा यह 10 थीटा तो यहाँ पर यह जो फार्मूला अपने को मिलता है वो final equation मतलब क्या पता चलते है अपने को यदि पिंड एक समान 4 से या एक समान गती कर रहा हो तो इस्थिती और समय के मध्य यदि graph खीचा जाए तो उस पिंड का जो वेग होता है वह graph के ढाल इसको बोलते हैं ढाल graph का slope graph के ढाल के बराबर होता है या वहाँ पर बने कोड के इस पर सिजा के 10 theta को हम हिंदी में कहा होता है इस पर जाके बराबर होता है तो ये graph का ढाल कहलाता है जिसको हम scientific भासा में प्रमवाड़ता करते हैं प्रमवाड़ता gradient इसको gradient कहा जाता है तो ये आप ध्यान रखना भी बराबर 10 theta होता है ये पूरे फरमूले आपको आगे नुमेरकर्स में काम आएंगे और एक important question भी है इस पकार से एक समान्चाल में यदि इस थिती और समय के बीच में graph खिचा जाए तो वे क्या होता है 10 theta के बराबर होता है तो यहाँ पर आप देखिए कि इसमें motion का जो chapter है गती का जो chapter है सराल रेशी गती का उसमें जो basic fundamental मैं आपको बताया और मैंने आपको जो दो graph बताया तो इसके बाद मैं आज इस topic को यहाँ पर close करता हूँ क्योंकि इसके बाद यह मेरा basic fundamental है सबसे पहले आप यहाँ तक के topic को बहुत अशी से तयार करेंगे क्योंकि देखिए अभी 10th class के बाद आप first time physics को depth में पढ़ रहे हैं तो मैं आपको starting में छोटे छोटे वीडियो आपको provide करा रहा हूँ जिसमें बहुत आराम से मैं चीजों को समझा रहा हूँ क्योंकि मुझे बहुत लांग experience है मुझे पता है कि student जब 10th के बाद 11th class में आता है तो physics से वो डरता है भागता है starting में लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है आपको धीरे धीरे उसमें interest आएगा मज़ा आने लेगा लेकिन शुरुवात में मेरा इतने दिन का experience है शुरुवात में कई student इवन अपने subject faculty change कर देते हैं वो commerce में आर्स में चले जाते हैं आपको यदि interest है सबसे important चीज़ आपको interest यदि आपको interest है तो difficult भी धीरे धीरे easy हो जाएगा तो आपको interest develop करने का ज़ुरत है मैं पूरी कोशिस करूँगा मेरे subject में आपको अच्छा से interest है तो next वीडियो में फिर हम इसके गती के समी करन जिसके दो तीन वीधी है एक समानी वीधी और उसके बाद ग्राफी वीधी और इसा आप हमको पढ़ाएंगे यहां तक लेकिन आप उस वीडियो से पहले बहुत अच्छे से तयार हो जाएंगे और आप फिजिस पढ़ने के लिए फिर रेडी होते जाएंगे ओके थैंक्यू